दोस्तों अगर आप सीर दर्द से परिशान है आपका सीर दर्द बहुत अधिक होने लगा है अगर आपको तुरंद आराम चाहिए टेबलेट आपके पास नहीं है तो आपको क्या करना चाहिए गर बेटे आपको क्या नुश्के अपनाने चाहिए कि आप सीर दर्द से चुट चुटकारा पा सकें नमस्कार दोस्तों सभी का ग्यानविट नुस्के में बहुत-बहुत स्वागति आज हम सीड़ दर्द से चुटकारा पाने के लिए आपको क्या नुस्के अपनाने ही जानेंगे चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं सबसे पहले तो हम वीडियो को लाइ कैसे चुटकारा पाना है सीड़ दर्द दोस्तों कई प्रकार से हो सकता है यानि कई कारण इसके लक्षन भी कई है लेकिन हो गया है अब इसको सही करना है सबसे पहले आपको क्या करना है नंबर फन दोस्तों गरम पानी में पेर डुबाकर रखने से भी सीड़ दर्द से आ आप पानी में सरसो का तेल भी मिला सकते हैं इन उसका था जिससे कि आप सिर्धर्द को कम कर सकते हैं दूसरा ये कि आप बर्फ से सिकाई कर सकते हैं अपने सर के इससे भी दोस्तों आपको दर्द से रहत मिलेगी तिसरा उपाई ये कि आप अद्रक का इस्तमाल करें दोस्तों अद्रक के इस्तमाल से भी सीर दर्द से तुरंट रहत मिलती है मैं आपको बताना चाहूंगा अद्रक के अंदर A, C, B कॉंपलेक्स पाए जाते हैं जिसमें विटामिन्स होते हैं, मेगनेशियम होते हैं, फोस्परास होते हैं, पोटेशियम होते हैं सोडियम, जस्ता कैल्सियम कहीं सारे तत्व पाये जाते ही अगर आप इसका सिवन करते ही तो आपकी जो रक्त वहानियों में जो दर्द होता है जो सुदन पैदा होती है उसको यह रोकता है और आपको तुरंत सीट दर्द से आराम मिलता है इसलिए आप इसका उपचार जरूर करें और द्रक का आप जूस पी सकते ही निमू के रस्म मिला कर पी सकते ही इससे आपको आराम मिलेगा उसके बाद में नुसका ही है कि सीट दर्द अगर आपको कम करना है तो आप पूदीने का इस्तमाल करें ये सबी दोस्तों गरिलिन उसके ही अगर आप दोस्तों पूदीने का इस्तमाल करते ही तो पूदीने के इस्तमाल से भी आपके जो दिमाग में तनाव रहता है मांसपेशों में तनाव रहता है उससे आपको दोस्तों राहत मिलेगी यानि पुदीना क्या करता है जो आपकी रक्त प्रभाव होता है उसको सुधार लाता है दिमाग में जो तनाव रहता है मान्श पेशो को यह सांत करता है जिससे कि आपके सेड़ दर्द में भी आपको रात मिलती है इसलिए आप पुदीने का इस्तमाल भी कर सकते हैं अब मैं आपको एक बेहतर तरीका बताता हूँ, आगरी अमारन उसका है, आप तुलसी का इस्तमाल करें, तुलसी के बारे में आप सबी जानते होंगे, अगर दोस्तों मांसपेशय को आराम देना है, सीर्ध दर्ध से आपको वाकई में आराम पाना है, तो आप तुलसी का इस को मिलाकर उबाल लीजिए इसमें आप थोड़ी सी मात्रा में शेहद भी मिला सकते हैं और इसकी चाय बना सकते हैं उसके बाद आप एक कटोरे में पानी को रखकर उसमें और तुलसी की पत्या भी डाल सकते हैं इसके साथ कुछ मात्रा में आप इसमें शेहद मिलाकर चाय बन सीर दर्द में दोस्तों आपको निम्बू का इस्तमान जरूर करना चाहिए निम्बू के छिलकी को आप पीस कर सीर पर लेप करने से भी आपको सीर दर्द से रात मिलती है इसके अलावा बादाम ही बादाम अगर आप खाते ही या फिर बादाम का तेल इस्तमाल करते ही तो भी कि सीर दर्द में काफी आराम मिलेगा और सीर जो भारी रहता है वह भी सही होगा दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने सीर दर्द से चुटगारा पाने के लिए कुछ आपको टिप्स बताएं कुछ करेल उपाएं बताएं जो की 100% असरदार है वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा लाइक और शेर कर दीजी ताकि हम इसी तरह के और वीडियोज आपके लिए ला सके धन्यवाद